My dear friends, welcome to my channel जिसका नाम है Stay Beautiful with Navadid तो आप हैरान हो रहे होंगे कि इतने सारी मेकप के साथ मैं आज कैसे आई हूँ तो मैं आपको बता दूँ कि मैं पार्टी से होकर आई हूँ और अब टाइम है कि मैं अपना फटा फट से मेकप रिमूफ करूँगी और उसके बाद में क्या स्टेप्स फॉलो करूँगी वो आपको बताऊंगी तो मेकप रिमूफ करने से पहले ये याद रखे कि आपको अपनी ज्यॉल्री रिमूफ कर ली है ये मैं रिमूफ कर चुकी हूँ और उसके बाद मैं एक अच्छा सा बर्न बना लेती हूँ, जिससे मेरे बालो को बिल्कुल भी एफेक्ट ना हूँ यहां भी बिंदी लगाई थी बिखाए थी तो इसको मैंने रिमूफ कर लिया है अब देखिए मैं किससे अपना मेकप रिमूफ करने वाली हूँ वह है गार्नियर का मिसलर ओल इंफ्यूस्ट क्लिंजिंग वाटर यह मेकप रिमूफ करने के लिए बहुत ही एक अच्छी में साथ रिमूविंग मेकप पहले क्या पेस को करना है त्याहिए थी थोड़ा सा शोर आहा होगा आखिज बाष्यूस्ट का मैस प्लीज ए वाइक अवैडिए रिमूफ प्लीज एवाइट रिमूफ अभी मैं दिखाती हूँ आपको कितनी अच्छी तरीके से मेरा foundation compact सब clean हो चुका है, यह देखिए, I think it is visible, तो अब start करते हैं, इसी वाले पाट से, लिप्स्टिक remove करना, देखिए कितना easy है, बहुत ही easily से आपकी, जबरदस वाले माट थी, देखिए कितनी easily आपकी यह clean हो रह है, यह makeup remove करने के लिए बहुत ही अच्छा solution है, आप ज़रूर ट्राय कीजिए, यह देखिए, मेरी पूरी lipstick जा चुकी है, अब यह pad पूरा गंदा हो चुका है, इसको मैं रख देती हूँ और एक नया पाइप निकाल लेती हूँ, तो मुझे इसी के साथ यह cotton pad स्प्री मिल हैं, तो आप ही ट्राय कर सकते हैं, यह मैं थोड़ा सा प्रोडाक्ट और ले रही हूँ इसमें, अपने eye makeup को remove करने के लिए, देखिए यह कितने अच्छे से जाएगा, किन यू सीट, कितने अच्छे से यह remove हो रहा है, मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपसे यह video शेयर करूँ, बहुत लोग पूछते हैं मुझसे, कि makeup remove करने के लिए सबसे best क्या रहेगा, as per your requirement, आप product ले सकते हैं, मुझे थोड़ा और product लेने की जुरत पड़ रही है, I think so, clear हो चुका है, तो आप देख रहे होंगे कितने अच्छे तरीके से मेरा makeup remove हो चुका है, अब मैं जो next step follow करूँगी वो है, toner का जिसके लिए मैं गुलाब जल यूज कर रही हूँ, यह best natural toner है, कुछ नहीं करना है तो बड़ा सा दूर रखियो और यह spray कर ली तो like this, अब थोड़ते हैं इसको अपने face में, face पर अच्छे से सूप में भीजे, मेरे face पर बहुत अच्छे से सेट हो चुका है, तो अब मैं लगाऊंगी moisturizer, उसके लिए मैं यूज कर रही हूँ, aloe vera gin, जो यह मेरा favorite part है, यह बहुत natural है, माइल होता है, तो यह मुझे बहुत पसंद है, आप अपना कोई भी favorite, moisturizer apply कर सकते हैं, तो मैं यह moisturizer apply कर रही हूँ, makeup remove करने के बाद यह बहुत ही जरूरी steps होता है, जो आपको बहुत अच्छे से follow करने हैं, यह अच्छे से मैंने makeup remove अपना कर लिया है, so thank you for watching, hopefully आपको समझाया हो कि makeup remove करना, makeup करने से जादा important होता है, so bye bye all, thank you!